Group D previous question set one का क्वेश्चन है। चार बट्टा पाँच, सात बट्टा आठ, छः बट्टा सात, पाँच बट्टा छः को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो आरोही क्रम का मतलब क्या होता है कि देखिए आरोही क्रम मतलब होता है बढ़ते क्रम, ठीक है। अवरोही मतलब होता है घटते क्रम, अवरोही क्रम घटते क्रम। तो हमें बढ़ते क्रम में लिखना है। तो देखिए बढ़ते क्रम का मतलब सबसे ये छोटा लेंगे, फिर बड़ा लेंगे, फिर बड़ा लेंगे। तो सबसे छोटा कौन सा है? चार है। चार के बाद पाँच है, फिर छः है, फिर सात है, है ना। चार है, फिर पाँच है, फिर छः है, फिर सात है, ठीक है, ले लिए। और नीचे भी सबके बट्टा में ले लेंगे। सेम ऐसे ही सबसे कम कौन सा है? पाँच है, फिर छः है, फिर सात है, फिर आठ है। पाँच छः सात आठ, ये आ गया चार बटा पाँच, पाँच बटा छः, छः बटा सात और सात बटा आठ। ये हो गया हमारा बढ़ते क्रम। ये हमारा जो सी है ये सही आंसर है हमारा, ऑप्शन सी सही आंसर होगा।